Hello everyone, welcome to you in my channel Prabhakar tutorial. So जैसा कि आप लोग देख ही रहे हो, बहुत ही बड़ा न्यूज़ आया है सीबीएसई की तरफ से। वो इस महामारी के दौरान अपने सिलेबस को नाइन, टेंथ, एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के सिलेबस को काफ़ी हद तक, it means thirty percent जो है वो रिड्यूस कर दिया है। तो आइए हम लोग सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पे ही देखते हैं कौन कौन से सिलेबस रिड्यूस किए हैं।
है नाइन टू ट्वेल्व क्लास के लिए। तो ये मैंने सीबीएसई का ऑफिशियल वेबसाइट खोला है और यहाँ देखो revise secondary curriculum exam of ninth and tenth के लिए दे रखा है। तो आइए देखते हैं नाइन्थ और टेंथ में कौन कौन से सिलेबस जो है वो रिवाइज़ किए गए हैं और क्या क्या रिडक्शन किया गया, क्या क्या हटाया गया है। तो मैं एक बात करूँगा अभी Class 10 के लिए, और Class 10 का मेन सब्जेक्ट मैं देख लूँ, मैथमेटिक्स में जाता हूँ। मैथमेटिक्स की पहले बात कर लूँ, उसके बाद और भी सब्जेक्ट्स की बात करूँगा और क्लास नाइन्थ एंड टेंथ की बात करूँगा। ओके बच्चों, सो ध्यान से समझ लेना है क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ 2020 टू 2021 के लिए, मतलब ये सेशन 20 और 21 के लिए दिया है। Revise mathematics of class ninth and tenth. तो मैंने पहले टेंथ की बात कर लूँ कि टेंथ में कौन कौन से सिलेबस जो है वो रिडक्शन किए गए हैं, उसके बाद मैं फिर टेंथ नाइन्थ के क्लास पे आऊँगा। तो देखो बच्चों, यहाँ पे course structure of class 10 दे रखा है। नंबर सिस्टम कोर्स स्ट्रक्चर में बिल्कुल I think same है, दे रखा है। कुछ नंबर्स जो है वो चेंजिंग किए गए हैं। Number system 6 marks, algebra 20 marks, coordinate geometry 6 marks, geometry 15 marks, trigonometry 12 marks, mensuration 10 marks and statistics probability 11 marks. ऐसा नहीं है कि सब्जेक्ट्स सॉरी चैप्टर्स को ही हटा दिया गया है। किया क्या गया है, चैप्टर्स के अंदर जो टॉपिक्स थे उन टॉपिक्स का टॉपिक्स को कम किया गया। देखिए रियल नंबर की मैं फर्स्ट चैप्टर की बात करूँ, नंबर सिस्टम जिसमें रियल नंबर आता है, तो यहाँ पे यूक्लिड डिवीजन एंड लेमा जो टॉपिक था, जो हमने हर ईयर पढ़ा और इस ईयर भी पढ़ा था, वो टॉपिक का इस बार 2020 और 21 में एग्जाम नहीं लिया जाएगा। कौन सा topic? Euclid division and lemma. क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो रियल नंबर में fundamental theory of arithmetic statement after reviewing और समथिंग दे रखा है, प्रूफ करने के लिए root two, root three, root five जो समथिंग हमने पढ़ा है वो भी दे रखा है। क्या नहीं है, यूक्लिड डिवीजन लेमा जो है इस टॉपिक में नहीं है। सेकंड टॉपिक की मैं बात करूँ तो अलजेब्रा है, और अलजेब्रा में फर्स्ट टॉपिक है पॉलिनोमियल। तो पॉलिनोमियल की बात करूँ तो यहाँ देखो zeros of polynomial, relation between zeros and coefficient of quadratic polynomial दे रखा है। तो क्या नहीं है, तो इस पे स्टेटमेंट बेस्ड जो क्वेश्चन आता था, सिंपल प्रॉब्लम्स, डेविएशन एल्गोरिथम पे जो क्वेश्चन आता था, it means मैं बोलूँ तो एनसीईआरटी का वर्कशीट 2.3 का कुछ क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे नहीं होगा। अब मैं बात करूँ सेकेंड टॉपिक का, pair of linear equation in two variable, तो इस चैप्टर में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड को जो है वो हटा दिया गया है। यहाँ देखो आप pair of linear equation in two variables and graphical method of their solution consistency दे रखा है। सो क्या नहीं है, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए सब्स्टिट्यूशन मेथड, एलिमिनेशन मेथड और सिंपल सिचुएशन सिचुएशनल प्रॉब्लम भी दे रखा है। सो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड नहीं है बच्चों, तो ध्यान देना वाली बात है कि जो हमने पढ़ा है अभी तक और शायद हम लोगों ने पढ़ लिया है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, तो वो टॉपिक सिर्फ 20 और 21 वाले टर्म के लिए नहीं आनी है। फिर मैं चलता हूँ आगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या है, something standard form of quadratic equation और समथिंग ये दे रखा है, solution of quadratic equation, only real roots ये दे रखा है। तो क्या यहाँ पे नहीं दे रखा है? तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में सिचुएशनल प्रॉब्लम दोस्त था, जैसे कि अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम और टाइम स्पीड वाला क्वेश्चन जो आता है जिससे हम लोग इक्वेशन बनाते हैं, वो चीज़ें यहाँ पे नहीं दे रखी है, ठीक है। और यहाँ पे दे क्या रखी है, it means 4.1 and 4.4 exercise जो हमें करनी है। और कुछ एक्सरसाइजेस में ऐसे क्वेश्चंस दे रखे हैं जहाँ पे स्पीड और अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो वो नहीं करनी है हमें। फिर है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। अर्थमेटिक एपी की मैं बात करूँ तो एपी में भी डेली लाइफ से जो प्रॉब्लम था, आ, जैसे कि एन टर्म्स का वैल्यू निकालने के लिए लंबे लंबे M solving daily life problems based जो थे, डेली लाइफ प्रॉब्लम बेस्ड जो एन टर्म्स वाले थे, इट मीन्स मैं बात करूँ अगर एक्सरसाइज का तो 5.3 एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, ध्यान नहीं है, लेकिन 5.3 एनसीईआरटी का है जो हटा दिया गया है, इस बार नहीं लिया जाएगा। सिर्फ 20-21 के लिए मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि इस बार आ, ऐसा महामारी आया हुआ है तो स्कूल्स बंद हैं और क्लासेस सारे बंद है, तो ऑनलाइन बच्चे ज़्यादा नहीं पढ़ सकते हैं, दैट्स वाई यहाँ पे कुछ सिलेबस को हटाया गया है। सो एपी की, एपी तो क्लियर हो गया यहाँ पे बच्चों। एपी में क्या नहीं है, एपी में लंबे लंबे जो प्रॉब्लम्स होते हैं daily life problems based on sum of n terms, n terms पे बेस्ड, इट मीन्स मैं बात करूँ तो 5.3 वो हटा दिए गए हैं। अब मैं आता हूँ सीधे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पे। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की बात करें, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में तो इसमें एरिया ऑफ ट्रायंगल्स से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते थे वो नहीं है। ओके बच्चों, यहाँ पे एरिया ऑफ रिलेटेड से जो क्वेश्चन आते थे वो नहीं है। फिर यहाँ लाइंस की बात करो तो ये ठीक है। ज्योमेट्री की मैं बात करूँ तो ज्योमेट्री में देख लो यहाँ पे ट्रायंगल्स है, तो ट्रायंगल्स से क्वेश्चंस जो हैं वो रहेंगे। ट्रायंगल्स में कुछ टॉपिक को हटा दिया गया है और वो टॉपिक है जैसे कन्वर्स हम लोग पढ़ते थे, वो चीज़ें यहाँ पे नहीं है। सर्कल की मैं बात करूँ तो सर्कल में कोई डिलीशन नहीं है, किसी भी तरीके का कोई डिलीट नहीं है, यहाँ पे सारा का सारा टॉपिक जो है वो आएगा। कंस्ट्रक्शन की मैं बात करूँ तो कंस्ट्रक्शन में construction of triangle, construction of triangle जो है आ, हम लोग पढ़ते थे और यहाँ पे ये सारे टॉपिक्स जो हैं हटाए हैं। कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्रायंगल में किस टॉपिक से रिलेटेड, तो central angle, sum of central angle से रिलेटेड जो हम लोग टॉपिक पढ़े थे वो चीज़ें यहाँ पे नहीं है। और करना क्या, 11.2 का समथिंग कुछ क्वेश्चंस को करने हैं और बाकी बहुत सारे टॉपिक्स जो है कंस्ट्रक्शन से भी हटाए गए हैं।
सो, यहाँ पे देखो आप लोग इस टॉपिक को पढ़ सकते हैं, division of a line segment in a given ratio और tangent to a circle from a point outside it, ये टॉपिक दिए गए हैं और बाकी सारे के सारे टॉपिक जो है वो हटाए गए हैं। ट्रिगोनोमेट्री की मैं बात करूँ तो ट्रिगोनोमेट्री में सारे टॉपिक्स हैं, बस एक टॉपिक हटाए गए हैं और वो टॉपिक का नाम है, थर्ड टॉपिक क्या था, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल जो था वो हटा दिया गया। Trigonometric ratios of an acute angle of a right angle based proof आएगा thirty forty five degree something, trigonometric identities भी है। सो, यहाँ पे कौन से टॉपिक हटाए गए हैं बच्चों, यहाँ पे हटाए गए हैं वही कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का साइन नाइन्टी माइनस थर्टी और वगैरह जो हम लोग पढ़ते थे नाइन्टी माइनस थीटा, ये सब क्वेश्चंस जो हैं वो हटा दिए गए हैं। आगे मैं बात करूँ हाइट एंड डिस्टेंस का, तो हाइट एंड डिस्टेंस में कोई डेविएशंस नहीं है, कोई चेंजिंग नहीं है। यहाँ पे जो क्वेश्चंस थे वो क्वेश्चंस अभी भी हैं। अगर मैं मेंसुरेशन की बात करूँ एरिया रिलेटेड टू सर्कल का, तो एरिया रिलेटेड टू सर्कल में आ, कुछ टॉपिक्स को हटाए गए हैं। इसमें सेंट्रल एंगल जो वन ट्वेंटी डिग्री पे बनता था वैसे क्वेश्चंस को हटा दिए गए। 120 डिग्री एंगल बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं यहाँ पे वो चीज़ें हटाए गए हैं। अगर मैं बात करूँ सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम का, तो सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम में 13.4 जो फ्रस्टम ऑफ कोन था टॉपिक, सरफेस एरिया में फ्रस्टम ऑफ कोन। देखो यहाँ पे बच्चों surface area and volume combination of any two following cube, cuboid, sphere, hemisphere, right circular cylinder, cones वगैरह जो है क्वेश्चंस दे रखे हैं, क्या नहीं है तो फ्रस्टम वाला टॉपिक जो है वो चीज़ें हटाया गया है। फ्रस्टम वाला topic, frustum of cone and something, it means thirteen point four में जो क्वेश्चन है। अगर मैं स्टैटिक्स की बात करूं तो स्टेप डेविएशन मेथड को हटा दिया गया है यहाँ पर से। देखिए mean, median and mode of group data, ये चीज़ें दे रखी हैं। और स्टेप डेविएशन मेथड जो था मीन फाइंड करने के लिए वो अवॉइड किया गया है, उसे दूर कर दिया गया है। ये मीन टू बी अवॉइडेड लिखा है ना यहाँ पे, and step method to finding the mean to be avoided. और कैमुलेटिव फ्रिक्वेंसी अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे ग्राफ वाला जो क्वेश्चन आता था वो भी हटा दिया गया है। तो फ्रिक्वेंसी ग्राफ जो हमने बनाते थे पहले वो इस ईयर नहीं पढ़ेंगे। अगर प्रोबेबिलिटी की बात करूँ तो प्रोबेबिलिटी में सब कुछ दे रखा है, किसी भी तरीके का कोई डिलीटेशन नहीं है। सो, बच्चों यहाँ पे थर्टी परसेंट सिलेबस जो है पर ईयर के अकॉर्डिंग डिलीट किया गया है। तो ये हम लोग के लिए एक खुशखबरी ही है और सारे बच्चों के लिए जो आप लोग तैयारी कर रहे हो क्लास टेंथ का, तो कुछ सिलेबस थर्टी परसेंट सिलेबस जो है वो डिक्रीज़ किए गए हैं। तो अब हम लोग को तैयारी करने में, प्रिपरेशन करने में थोड़ा सा तो आराम होगा ही। सो ये तो बच्चों बात कर रहे थे हम क्लास टेन की, क्लास टेन का सिलेबस यहाँ पे डिक्रीज़ किया गया है। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में देख लूँगा क्लास नाइन्थ का मैथ का सिलेबस क्या क्या डिक्रीज़ किया गया, और मैं और भी टॉपिक्स पे बना रहा हूँ जो टॉपिक्स मैंने it means science का और uh, साथ ही साथ एस एस टी का। तो बच्चों आप लोग अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, और, और भी मैं नोटिफिकेशन देता रहूँगा जो जो टॉपिक्स मुझे और भी एक्सप्लेन वे में मालूम चलता है कि ये चीज़ें नहीं है तो उसका मैं वीडियो बनाता रहूँगा। और जो टॉपिक्स नहीं है बच्चों उसके लिए आप लोग अगर ना भी तैयारी करो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो ओके बच्चों, गुड डे।